कान बहने का सबसे आम कारण है मिडल ईयर का इन्फेक्शन, जिसकी वजह से कान के पर्दे में छेद हो गया हो। शुरुआती लक्षणों के समय तो इसका इलाज सरल है, लेकिन बाद में ऑपरेशन ज़रूरी हो जाता है। परमानेंट हियरिंग लॉस हो सकता है और कुछ केसेस में तो बिना इलाज के ये इन्फेक्शन जानलेवा भी हो सकता है। नमस्कार, मैं डॉक्टर राजीव भाटिया, दिल्ली में कार्यरत ईएनटी सर्जन हूँ। आज हम बात करेंगे ओटाइटिस मीडिया यानी मिडल ear infection और उसके कारण होने वाले कान के पर्दे के छेद की। जब कान से रोज या रुक रुक कर छः हफ्ते से ज़्यादा पानी या पस आता है तो उसे डॉक्टरी भाषा में CSOM या क्रॉनिक सपुरेटिव ओटाइटिस मीडिया कहते हैं। क्रॉनिक मतलब लंबा चलने वाला। मिडल ईयर या मध्य कान, कान के पर्दे और इनर ईयर के बीच का वो हिस्सा है जिसमें सुनने वाली तीन हड्डियां मौजूद होती हैं। मिडल ईयर में बैक्टीरिया गले या नाक से पहुंचते हैं, क्योंकि मिडल ईयर यूस्टेशियन ट्यूब नामक नली के द्वारा गले के ऊपरी हिस्से से जुड़ा होता है। बैक्टीरिया के कारण मिडल ईयर पस से भर जाता है और कान के पर्दे पर सूजन आ जाती है। अधिक प्रेशर बनने पर कान के पर्दे में छेद हो जाता है और पस या पीप बाहर निकलने लगती है। बार बार इन्फेक्शन होने पर यह छेद भर नहीं पाता। मिडल ईयर के इस लंबे चलने वाले यानी क्रॉनिक इन्फेक्शन को हम दो श्रेणियों में बांटते हैं, सेफ और अनसेफ। सेफ वाला ओटाइटिस मीडिया मिडल ईयर तक ही सीमित रहता है। अनसेफ वाला ओटाइटिस मीडिया खतरनाक होता है क्योंकि वो कान के पास की हड्डी और नसों को डैमेज करके ब्रेन तक फैल सकता है और जानलेवा भी हो सकता है। अनसेफ वाले इन्फेक्शन में मवाद बदबूदार हो सकता है और उसमें खून भी हो सकता है, लेकिन पक्की तरह से तो ईएनटी स्पेशलिस्ट ही आपके कान के पर्दे को देखकर ये बता सकते हैं कि आपका इन्फेक्शन खतरनाक है या नहीं। अनसेफ इन्फेक्शन के बारे में आने वाले किसी वीडियो में और चर्चा करेंगे। अब हम चर्चा करेंगे सेफ टाइप के इन्फेक्शन के लक्षणों की। वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक ज़रूर करें। कान से आने वाला पस आमतौर पर गाढ़ा और चिपचिपा होता है।
कान बंद बंद लगता है। नाक साफ करने पर कान के पर्दे के छेद से हवा निकलती हुई महसूस हो सकती है। लगभग 60 प्रतिशत CSOM के मरीजों में सिग्निफिकेंट हियरिंग लॉस मतलब सुनने की कमी पाई जाती है। ENT सर्जन आपके कान का चेकअप करके पर्दे के छेद को देख सकते हैं। ऐसा ओटोस्कोप नामक औजार या फिर कान की एंडोस्कोपी करके किया जाता है। ऑडियोग्राम या हियरिंग टेस्ट से ये पता किया जा सकता है कि इन्फेक्शन के कारण सुनने की हड्डियां या सुनने की नस तो डैमेज नहीं हुई। सेफ वाले इन्फेक्शन में डॉक्टर आपके पस को सुखाने के लिए एंटीबायोटिक और अन्य दवाएं देंगे। इन्फेक्शन से हुआ ईयर ड्रम का छेद अगर बहुत छोटा है तो पस सूखने पर अपने आप भी बंद हो सकता है। ना हो तो ENT स्पेशलिस्ट द्वारा उसके किनारे पर दवाई लगाकर भी उसे बंद किया जा सकता है। इसे मेडिकल भाषा में केमिकल कॉटरी कहते हैं। ज़्यादातर केसेस में मारिंगोप्लास्टी या टिम्पेनोप्लास्टी नाम का एक छोटा सा ऑपरेशन करने की ज़रूरत पड़ती है। इसमें कान के पीछे की स्किन के नीचे की लेयर से एक छोटा सा टुकड़ा निकालकर कान के पर्दे की रिपेयर की जाती है। अधिकतर मरीज सुबह ऑपरेशन करवा के शाम तक घर चले जाते हैं। इस ऑपरेशन की सक्सेस रेट पचानवे परसेंट के करीब है। ठीक होने के बाद कोई देखकर ये बता भी नहीं पाएगा कि आपका कभी ऑपरेशन भी हुआ था। अब मैं आपको इस बीमारी के सेफ होने के बावजूद ऑपरेशन करने का कारण समझाता हूँ। पहले तो इन्फेक्शन से छेद होता है, पर फिर छेद के कारण बार-बार इन्फेक्शन होने का चांस बढ़ जाता है। बार-बार इन्फेक्शन होने से पर्दा और ज़्यादा डैमेज होता है। इसके कारण पर्दे का छेद धीरे-धीरे और बड़ा होता जाता है। बड़े छेद का ऑपरेशन थोड़ा कठिन होता है, इसलिए समय से ऑपरेशन करवा लेना ही ठीक है। ऑपरेशन हो जाने पर अधिकतर केसेस में सुनने की क्षमता में भी सुधार हो जाता है। अब मैं आपको कान के पर्दे में छेद वाले मरीजों के लिए कुछ सावधानियां बताऊंगा। ध्यान देना होगा कि कान में पानी बिल्कुल न जाए। तेल में डूबी हुई रुई अच्छी तरह निचोड़कर नहाने से पहले कान को बंद करने के लिए इस्तेमाल करें।
कान का मवाद साफ करने के लिए कोई भी चीज़ कान के अंदर न डालें, रोई वाली ईयरबड्स भी नहीं। इससे इन्फेक्शन और कान के पर्दे के और ज़्यादा फटने का खतरा होता है। तीसरी बात, नाक को ज़ोर ज़ोर से साफ ना करें। इससे नाक और गले का इन्फेक्शन कान में जा सकता है और कान के पर्दे के अपने आप ठीक होने में भी रुकावट आ सकती है। तो अगर आपका कान बह रहा हो तो जल्दी से जल्दी नाक कान गले के डॉक्टर की सलाह लें। ऐसा करना अनसेफ ear infection के खतरों से तो आपको बचाएगा ही, साथ ही सेफ ear infection का उपचार भी समय से शुरू हो सकेगा। तो आप आसानी से ठीक होके अपनी सुनने की बहुमूल्य शक्ति को बचा पाएंगे। धन्यवाद।